तो पहला टेस्ट मैच इंडिया ने Australia के खिलाफ दो सौ पंचानवे रनों से आसानी से जीत गए।
आइए देखते हैं, मजा आएगा।
पांच मैचों का यह मुकाबला है और हम सबने देखा है कि और indianteam है ना कुछ अजीब ही खेल रही है। मतलब न्यूजीलैंड इंडिया में आके इंडिया को बहुत बुरी तरह से होम ग्राउंड पे हरा के चली जाती है। वहीं Australia जैसी टीम जिसका बोलबाला रहा है, सब जानते हैं कि वो अपने देश में कुछ अलग ही cricket खेल लेते हैं। खैर cricket की बात हो और Australia कहीं भी जाके एक अलग ही cricket खेलती है, लेकिन indianteam Australia गई और पर्थ में उन्हीं के होम ग्राउंड पे एक तरफा मुकाबला हरा दिया और ऐसे हराया जैसे स्वैग में।
क्या बात कर रहे हैं?
मतलब पहली पारी में डेढ़ सौ रन पे आउट होने के बाद Australia को एक सौ चार रन पे ही सिमटा दिया, लेकिन सेकेंड इनिंग में क्या खूब आए जायसवाल, कोहली, केएल राहुल तीनों मिलकर छा गए। और जो जायसवाल जिनका पहले इनिंग में खाता नहीं खुला था, दूसरे इनिंग में कुछ अलग ही cricket खेल रहे थे। एक सौ इकसठ रन ठोक दिए और अंदाज निराला था। कहीं ना कहीं कहते हैं ना कि खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है, इतने मीम्स बने, इतने सारे क्लिप्स वायरल हुए और वो ये कि जायसवाल कुछ ना कुछ हरकतें करते हुए नजर आए। cricket तो खेल ही रहे थे, बल्ला तो बोल ही रहा था, लेकिन उस साथ साथ ग्राउंड में उनकी हरकतों ने चार चांद लगा दिया और बोला कि भाई Virat Kholi की संगति में कुछ तो बिगड़ रहे हैं जायसवाल जी।
बहुत ही बढ़िया।
लेकिन युवा टैलेंट है और टैलेंट जब बोलता है तो वो कॉन्फिडेंस नजर आता है और पूरे फील्ड में जिस तरीके से वो हरकतें कह लो या जो भी उनका स्टाइल था निराला नजर आया। और एक सौ इकसठ रन बनाना, वो भी Australia के खिलाफ, ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों के अगेंस्ट, वो भी उन्हीं के पिच पे, आसान काम नहीं।
बात तो सही है।
और सिर्फ वही नहीं, केएल राहुल भी चमके, सत्तर प्लस रन बनाए और कमाल का खेल रहे थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली शतक नहीं कन्वर्ट कर पाए। लेकिन फिर आए किंग कोहली, Virat Kholi,
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
और किंग कोहली ने बताया कि इतने टाइम से उनका बल्ला नहीं चल रहा था और सबको इंतजार था इस शतक का, और कहीं ना कहीं वो शतक इस मैच में आया और सारे cricket फैन जो भी Virat Kholi को चाहते हैं कहा कि भैया वापसी हो गई है, कमबैक हो चुका है Virat Kholi का। और मैं उनमें से एक फैन हूं, बहुत बड़ा फैन हूं Virat Kholi का, और कब से इंतजार था इस शतक का, क्योंकि एक सदियां बीत चुकी थी। और हम कह रहे थे कि यार कोहली ने टी ट्वेंटी से जब से रिटायरमेंट लिया है, कहीं ना कहीं टेस्ट ओडीआई में वो बल्ला नहीं बोल रहा है, वो कॉन्फिडेंस नजर नहीं आ रहा है, या हो सकता है कि वो खेल से बहुत दूर है, इस वजह से ऐसा हो रहा है। लेकिन सबको बिल्कुल एकदम शांत कर दिया और बोला कि कोहली इज बैक।
आपकी बात बिल्कुल सही है।
और इसी के बदौलत इंडिया ने एक बहुत बड़ी लीड Australia के अगेंस्ट रख दी और उसे चेस कर पाना बहुत मुश्किल था सामने, क्योंकि तूफान बुमराह खड़े थे। पहले इनिंग में पांच विकेट चटकाए, दूसरे इनिंग में भी कहां छोड़ने वाले थे, बुमराह ने सटासट विकेट निकालना चालू करा और तीन विकेट उसमें भी लिए और इस परफॉर्मेंस की वजह से बन गए प्लेयर ऑफ द मैच। अब देखो यार, Australia के खिलाफ इस तरीके से आप टेस्ट मैच जीत जाते हो तो कॉन्फिडेंस जो पिछला आपने जो भी किया न्यूजीलैंड के खिलाफ कैसा भी खेला हो वापस से बूस्ट हो जाता है, क्योंकि Australia एक दिग्गज टीम मानी जाती है cricket की दुनिया में, अलग ही नाम कमाया है, वो भी उन्हीं के कंट्री में जाके उन्हीं को इस तरीके से धो के आना, मतलब वापस से आप कमबैक कर चुके हो मेंटली।
लो बड़े कमाल के हो यार।
और Virat Kholi का बल्ला चल जाना, जायसवाल का इस तरीके से खेलना और बुमराह को उसी लय में गेंदबाजी करते हुए देखना, मतलब इंडिया के लिए सब कुछ अब ट्रैक पे है। और हो सकता है चैंपियंस, जो टेस्ट चैंपियनशिप की बात रही थी कि इतने मैच इतने में से जीतने थे, वो शायद भी पॉसिबल होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि असंभव लग रहा था, क्योंकि आप होम ग्राउंड पे न्यूजीलैंड के खिलाफ तो हार गए, लेकिन वो कवर कहां से करोगे। Australia में तो आप जीतना बहुत मुश्किल लग रहा था, लेकिन पहला मुकाबला जीता। अब जिस तरीके से जीता है साफ लग रहा है कि कॉन्फिडेंट टीम नजर आ रही है और इसी तरीके से खेलती रही वो भी नजर आएगी कि वर्ल्ड चैंपियनशिप में शायद indianteam नजर आए और हम सब यही चाहते हैं। बाकी मजा आ गया virat kholi का शतक देख के सबसे ज्यादा खुश हूं। बाकी आप कमेंट में बताओ आप किस चीज से सबसे ज्यादा खुश हुए, जो भी राय कमेंट में दीजिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, बाय।